जय हिंद दोस्तों, किसान आंदोलन का असर दिख गया है। पंजाब में नगर निगम चुनाव हुए हैं, उसके अंदर भारतीय जनता पार्टी को बड़ा झटका लगा है और किसानों का जो आंदोलन चल रहा है उसमें साफ-साफ नजर आ गया है कि किसानों का जो आंदोलन है वो एक सच्चा आंदोलन है। किसान भारतीय जनता पार्टी से नाराज है। दोस्तों, नगर निगम चुनाव में भारतीय जनता पार्टी, अकाली दल, आम आदमी पार्टी और अदर जो पार्टियां हैं छोटी-छोटी, वो सब की पार्टियों की हार हुई है। सिर्फ एक ही पार्टी है, कांग्रेस पार्टी, जिसकी बहुत ही बड़ी जीत हुई है। इससे पहले कांग्रेस पार्टी की इतनी बड़ी जीत नहीं हुई है दोस्तों। यानी किसानों का जो आंदोलन है उससे भारतीय जनता पार्टी को नुकसान हुआ है। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूं कि कितनी सीटों पर कितनी सीटें हैं नगर निगम की वहां पर और कितनी सीटों पर कौन-कौन सी पार्टी ने जीत दर्ज करी है। दोस्तों, पहले तो मैं आपको बता दूं, सात नगर निगम के नतीजे आए हैं, यानी सातों के सात नगर निगम कांग्रेस पार्टी के खाते में गई हैं। सात नगर निगम में से दोस्तों 350 सीटें हैं। 350 सीट में से कांग्रेस पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बनी है। 270 सीटें कांग्रेस पार्टी ने 350 सीटों में से जीती हैं। वहीं अकाली दल 33 सीटों पर रह गई। वहीं भारतीय जनता पार्टी से 20 सीट जीत पाई है, आम आदमी पार्टी 9 सीट और वहीं अदर जो है निर्दलीय जो है वो 17 सीटों पर जीते हैं दोस्तों। यानी दोस्तों जैसे ही कांग्रेस पार्टी ने जीत दर्ज करी नगर निगम चुनाव में, ये चुनाव जो होता है दोस्तों ज्यादा बड़ा चुनाव नहीं होता है, जैसे काउंसलर का चुनाव होता है वैसे ही दोस्तों ये नगर निगम चुनाव यानी काउंसलर ही माना जाता है नगर निगम का चुनाव दोस्तों। दोस्तों जैसे ही नगर निगम का चुनाव कांग्रेस पार्टी जीतती है वैसे ही हमारे देश के जो गोदी मीडिया के पत्रकार हैं, गोदी मीडिया जो है उसको सांप सूंघ जाता है, यानी आवाज ही नहीं निकलती है और ना ही गोदी मीडिया के पत्रकार अपने चैनलों पर डिबेट रखते हैं दोस्तों, ना ही चर्चा करते हैं। दोस्तों अभी आपने दो से तीन महीने पहले देखा होगा हैदराबाद में नगर निगम का चुनाव हुआ था। ये गोदी मीडिया वाले दोस्तों भारतीय जनता पार्टी का कोई भी नेता हैदराबाद में नगर निगम के लिए चुनावी रैली कर रहा था, चुनावी जनसंपर्क कर रहा था, चुनावी भाषण दे रहा था, वो ये लाइव दिखा रहे थे, ग्राउंड रिपोर्ट कर रहे थे। चुनाव से, से वोटिंग डलने से पहले वहां ग्राउंड रिपोर्ट कर रहे थे, लाइव दिखा रहे थे, डिबेट कर रहे थे। अब जैसे ही पंजाब के अंदर दोस्तों भारतीय जनता पार्टी की हार हुई है, कांग्रेस पार्टी की जीत हुई है, वैसे ही इन्हें दोस्तों सांप सूंघ गया है, क्योंकि किसानों का जो आंदोलन चल रहा है दोस्तों, सबसे बड़ा जो किसानों का आंदोलन चल रहा है वो पंजाब और हरियाणा में ही चल रहा है, अब तो पूरे देश में फैलता जा रहा है। जैसे ही किसानों का, किसानों ने भारतीय जनता पार्टी के विरोध में वोट डाला और कांग्रेस पार्टी की जीत हुई, वैसे ही गोदी मीडिया के पत्रकारों को सांप सूंघ गया। अब इन्हें नगर निगम का चुनाव जो है बड़ा छोटा दिख रहा है, ये अपने चैनलों पर कोई भी डिबेट नहीं रख रहे हैं दोस्तों। दोस्तों जब ये हैदराबाद में जब ये भारतीय जनता पार्टी की जीत हुई तो इन्होंने कई दिन लगातार लाइव दिखाया, साथ के साथ इन्होंने डिबेट रखी और जैसे ही नतीजे आ रहे थे जिस दिन उस दिन इन्होंने पूरे दिन लाइव दिखाया कि इतने सीटों पर कौन सी पार्टी आगे चल रही है, इतनी सीटों पर कौन सी पार्टी आगे चल रही है। जैसे कि कोई बड़ा विधानसभा का चुनाव हुआ हो किसी राज्य के अंदर, वैसे इन्होंने नतीजे दिखाए अपने चैनलों पर। दोस्तों आपने खूब तरी अच्छे तरीके से देखा होगा, दो से तीन महीने पहले की बात है। अब ये दो से तीन महीने के बाद दोस्तों नगर निगम का चुनाव पंजाब में होता है तो इन्हें नगर निगम का चुनाव छोटा लगता है। दोस्तों छोटा इसलिए लगता है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की वहां पर हार हुई है, कांग्रेस पार्टी की जीत हुई है। दोस्तों इनका अब असली चेहरा जनता को पता चल गया। यही इनका दोगलापन दिखता है कि जहां पर भारतीय जनता पार्टी की जीत होती है वहां तो ये बड़ी बड़ी डिबेटें रखते हैं, अपनी ग्राउंड लाइव दिखाते हैं, ग्राउंड ग्राउंड रिपोर्ट करते हैं वहां पर जाकर। जैसे ही कहीं किसी राज्य के अंदर भारतीय जनता पार्टी की हार होती है, भारतीय जनता पार्टी किसी राज्य के अंदर कमियां दिखती हैं, कोई बड़ा मुद्दों में कमियां दिखती है, तो ये लाइव नहीं दिखाते हैं, जनता से सवाल नहीं, जनता के लिए कोई डिबेट नहीं रखते हैं, सरकार से सवाल नहीं पूछते, क्योंकि सरकार से डरते हैं दोस्तों। इनका ही ये दोगलापन है। जनता को अब दोस्तों ये गोदी मीडिया के जो चैनल हैं इनको देखना बंद कर देना चाहिए, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ दोस्तों ये आपके साथ धोखा कर रहे हैं गोदी मीडिया वाले सरकार के साथ मिलकर। जी दोस्तों आपकी क्या प्रतिक्रिया है इसको लेकर, आप नीचे कमेंट बॉक्स में चाहे जरूर बताइएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबा दिए ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊंगा तो आपको पता चल जाएगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही।